दोस्तों, Talat Mahmood साहब ने एक भांगड़ा का गीत भी गाया है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, उछल कूद वाला ज़बरदस्त बैसाखी का भांगड़ा का गीत उन्होंने एक गाया है दोस्तों। आज इसी वीडियो में आपको बताएंगे कि उन्होंने कौन-कौन से ऐसे गीत गाए हैं दोस्तों। कहने का मतलब है कि उन्होंने कुछ पंजाबी गीत गाए हैं, उन्हीं के बारे में आपको जानकारी देने जा रहे हैं दोस्तों। तो मेरे प्यारे सीनियर सिटीजन्स, साथियों, दोस्तों, मित्रों, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए दोस्तों। Talat Mahmood साहब को मखमली आवाज़ का बादशाह कहा जाता है दोस्तों। उनके जैसा गज़ल गायक दुनिया में कोई नहीं है दोस्तों, उसका कोई सानी नहीं है दोस्तों। बहुत ही बढ़िया उन्होंने फिल्मों में गीत गाए हैं दोस्तों। हमसे आया ना गया, जाएं तो जाएं कहाँ दोस्तों, क्या बात है जी। तस्वीर बनाता हूँ मैं, तस्वीर नहीं बनती, ये सब Talat Mahmood साहब की आवाज़ में फिल्मों में जो गज़लें थी या गीत थे ये वो हैं। और भी बहुत सारे हैं, उन्होंने एक्टिंग भी बहुत सारी फिल्मों में दोस्तों की है। तो आज, लेकिन आज हम आपको जो बताने जा रहे हैं कि Talat Mahmood साहब की आवाज़ में कुछ पंजाबी गीत जो उन्होंने पंजाबी फिल्मों में गीत गाए हैं दोस्तों, बड़े रेयर गीत हैं ये और बहुत ही बढ़िया, क्योंकि उनकी आवाज़ ज़बरदस्त आवाज़ के मालिक थे दोस्तों। तो एक 1953 में एक फ़िल्म आई थी लारा लप्पा, पंजाबी फिल्म की मैं बात कर रहा हूँ। ये आज पंजाबी फिल्मों की जो वीडियो है उसी के ऊपर आधारित है दोस्तों। और Talat Mahmood साहब ने उस फिल्म में गीत गाया था दोस्तों, आशा जी की आवाज़ के साथ, आशा जी के साथ एक ड्यूट गाया था, Mere Dil Di Sej Diye Raniye Ni। जी हाँ दोस्तों, बड़ा ही बेहतरीन गीत उन्होंने गाया था दोस्तों। Amar Nath और Shyama के ऊपर दोस्तों वो पिक्चराइज गीत हुआ था। Dhani Ram उस फिल्म के उस गीत के जो म्यूज़िक डायरेक्टर थे Dhani Ram साहब थे, बहुत बढ़िया उस ज़माने के संगीतकार हुए हैं दोस्तों। Manohar Singh Sehrai साहब ने इसको लिखा था गीत को, और Ishwar Anand ने इसको प्रोड्यूस किया था, Shankar Mehta ने इसको डायरेक्ट किया था फिल्म को दोस्तों। तो आगे और अगले गाने की बात करते हैं, परदेसी नाल प्रीत नहीं लाउनी दोस्तों। ये पंजाबी गीत एक और था Talat Mahmood और निर्मला की आवाज़ में दोस्तों। फिल्म का नाम था Sasi Punnu, फिल्म 1955 में रिलीज़ हुई थी दोस्तों। एक और फिल्म Mutiar Punjabi film थी दोस्तों, उसमें भी वो सन 1951 में आई थी वो फिल्म। उस फिल्म में Talat Mahmood साहब ने Surinder Kaur के साथ एक गीत ड्यूट गाया था दोस्तों, आ चन्न वे दोस्तों। जो फिल्म का संगीत था विनोद का था दोस्तों, और रमोला के ऊपर वो पिक्चराइज हुआ था। प्रोड्यूसर उसके थे अमृत के ओबराय साहब, डायरेक्टर जब जग्गी रामपाल थे और बैनर रूप बानी फिल्म्स बॉम्बे का था दोस्तों। उसके बाद बात करते हैं कि Talat Mahmood साहब ने जो भंगड़ा गीत गाया था दोस्तों, पंजाबी गीत बैसाखी के ऊपर, फिल्म का नाम था कौडे शाह दोस्तों। 1953 में पंजाबी फिल्म कौडे शाह रिलीज़ हुई थी दोस्तों। फिल्म को एसपी बख्शी ने डायरेक्ट किया था और उसकी जो कहानी लिखी थी सरला बख्शी ने उसकी कहानी लिखी थी। मिसिज मलिका कवात्रा ने फिल्म को प्रोड्यूस किया था। कवात्रा फिल्म्स के बैनर तले वो फिल्म दोस्तों बनी थी। तो उसमें दलजीत थे, Shyama थी, मंजू थी, चांद बर्क थी, रजनी थी, जसवंत ने उसमें काम किया था, सरदूल कवात्रा ने उसका संगीत दिया था, क्योंकि उनकी अपनी ये होम प्रोडक्शन थी दोस्तों। उसमें दो गीत Talat Mahmood साहब ने गाए थे। एक गीत गाया था राजकुमारी के साथ, जुल्फा ने खुल चलियाँ, जुल्फा ने खुल गईयां दोस्तों, जुल्फा ने खुल गईयां। राजकुमारी भी अपने ज़माने की बहुत बढ़िया एक सिंगर उस ज़माने में हुई हैं दोस्तों। तो Talat Mahmood साहब का ये गीत इस फिल्म में था, ड्यूट था। अब उस गीत के बारे में जानकारी आपको देते हैं कि भंगड़ा जो उन्होंने भंगड़े का गीत जो गाया था, Talat Mahmood थे, शमिंदर थे और मीना मंगेशकर ने वह मिलकर गीत गाया था, जट्टा आई बैसाखी। जी हाँ दोस्तों, ये फसलां दी मुੱਕ गई राखी, जट्टा आई बैसाखी दोस्तों। ये गीत जितने भी आपको ये गीत बताए हैं अभी दोस्तों, ये गीतों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए जाएंगे दोस्तों। तो वीडियो आपको कैसा लगा, एक अलग से जानकारी है ये दोस्तों फिल्मों के बारे में, फिल्मों के गीतों के बारे में, पंजाबी गीत जो Talat Mahmood साहब ने फिल्मों में गाए हैं दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगा तो उसको दोस्तों चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए।